हेलो फ्रेंट्स मीनियेचर वहेकल इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में मोडल वाप फाइप लोकमोटिव बनाएंगे तो चले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले अगर आप नए है तो इस चैनल को सब्सक्र इसे लिए उसमें चार उजल लगेंगे उसका इसतेमाल करेंगा उसके प्लस्टिक का तो उसके प्लस्टिक को हम काट कर निकाल लेते हैं तो देखिए इसी प्लास्टिक के उपर हम उसके जो बोगी का फ्रेम में उसको यहां पर ड्रो करके कट कर लेंगे तो इसके उपर हम उसको पहले ड्रो कर लेते हैं तो देखिए दोस्तो इसका जो बोगी का फ्रेम को मैंने इसके उपर ड्रो कर लिया है तो इसको अब हम अच्छे से कट कर लेंगे तो देखिए मैंने यहां पर इसको इस तरह से कट कर लिया है कट करने के बाद इसी तरह से एक और भी पीस बनाएंगे तो देखिए यहां पर होल बनाएंगे hole बनाने के बाद यहाँ पर एक प्लास्टिक के टुकड़े के मदसे उसको चिबका देंगे देखिए दोस्टो मैंने इस तरह से इनको आपस में जोड लिया है superglue के मदसे उसके बाद यहाँ पर मैंने black color कर लिया है और यहाँ पर hole भी बना लिया है उसके बाद हमें जो wheels और motor को हैंपर fix करेंगे तो देखिए मैंने वहीं wheels का इस्तमाल किया है जो wheels मैंने पहले एक locomotive में use किया था आप उस वीडियो से भी उसको देख सकते हैं या फिर मैं आई बीटर में आपको वो वीडियो का काट देदूँगा या वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं तो मैंने देखिए इस तरह से मैंने motor को fix किया है MCL के मदद से मैंने यहां पर इसको जोड दिया है और एक दो gear के मदद से wheel के साथ यह attach है उसके बाद हमें यह जो hole बनाया थे उसके अंदर यह wheels को डाल देंगे इस तरह से यह देखिए यह दल गया है उसके बाद यहां पर थोड़ा glue लगा कर उसको चिपका देंगे तो यह हमारा एक motor और wheel arrangement बन चुका है और दूसरी तरप के लिए भी उसी तरह से motor में wheel को लगा कर देखिए इस तरह से महां पर लगा देंगे तो हमारा जो बोगी है वो complete हो चुका है तो इस तरह से हमने बोगी बनाया है दूसरा बोगी भी उसी तरह से ही बनेगा आप उसमें motor लगा सकते हैं या फिर नहीं लगाने से भी वो चलेगा प्सक्राइए झाल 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 झाल